फ्रेंड्स, जब से ChatGPT आया है इसने तहलका मचा रखा है। एंड ऑब्वियस सी बात है कि अगर ChatGPT इतना फेमस हो रहा तो उसका कहीं ना कहीं यूज़ हमारे ऑनलाइन बिजनेस जो ecommerce में भी उसका यूज़ होता ही है। उसका यूज़ कहाँ होता है दोस्तों? डिस्क्रिप्शन लिखने में, बुलेट पॉइंट या टाइटल लिखने में उसका अच्छा खासा यूज़ करते हैं कई लोग। अब यहाँ पे दिक्कत ये आ रही, कई लोग ये बोल रहे हैं, कई क्रिएटर हैं या जो यूट्यूबर्स हैं कि आ, उनका कहना ये है कि इन कि ChatGPT द्वारा लिखा गया जो कंटेंट होता है वो rank नहीं करता। बोले कि ChatGPT का लिया हुआ कंटेंट अमेजोन, फ्लिपकार्ट, मीशो ये जो वेबसाइट्स होती है ये उसको rank नहीं करवाती है, उनका एल्गोरिदम इसको एक्सेप्ट नहीं करता है, क्योंकि उनका ये कहना है कि ChatGPT का जो कंटेंट होता है वो कॉपीड होता है, वो ओरिजिनल नहीं होता, वो यूनिक नहीं होता। इसीलिए ChatGPT के लिखे हुए ब्लॉग्स भी जो होते हैं वो भी rank नहीं करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपका ये डाउट क्लियर करने वाला हूँ, ChatGPT द्वारा लिया हुआ कंटेंट rank करता है या नहीं करता है, क्या हमें ChatGPT से कंटेंट लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। फ्रेंड्स, ऑब्वियस सी बात है, अगर कंटेंट यूनिक होगा, फ्रेश होगा, एकदम नया होगा तो वो rank करेगा ही करेगा। अब यहाँ पर क्या कर सकते हैं आप लोग, जब भी ChatGPT में जब भी जाते हो आप, ठीक है, तो वहाँ पर जो भी डिमांड देते हो, कुछ भी आपको चाहिए, तो उसमें यूनिक वर्ड हमेशा जोड़ दो। यहाँ पर मैं एग्जाम्पल के साथ समझाना चाहूँगा। माना कि आप टी शर्ट बेचते हो, टी शर्ट में भी मान लीजिए राउंड नेक टी शर्ट बेच, बेचते हो आप, ठीक है। अब आपको चाहिए उसका डिस्क्रिप्शन, तो आप ChatGPT में वहाँ पर जाएंगे और वहाँ पर लिखेंगे write down a unique, unique word जोड़ दो, unique description for round neck T shirt, write down a unique description for round neck T shirt. तो ये यूनिक डिस्क्रिप्शन, ये यूनिक जो वर्ड आया है, तो आपको ChatGPT क्या करेगा, एकदम यूनिक आपको, एकदम फ्रेश आपको कंटेंट निकाल के देगा। अब आप भी ये बोलोगे यार इसका हमें कैसा पता लगेगा कि एकदम यूनिक कंटेंट है। तो दोस्तों, टेक्नोलॉजी की इस दुनिया में आपको पता है हर चीज़ पॉसिबल है, हर चीज़ का सोल्यूशन है। तो कई वेबसाइट्स ऐसी हैं, कई ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे डुप्ली चेकर, ग्रामरली, ये जो, ये जो प्लेटफॉर्म्स है इन पे जाके आप चेक कर सकते हो कि आपका कंटेंट प्लेजियराइज्ड है या फ्रेश है या यूनिक है, ठीक है। अब वहाँ पर जाके जो भी ChatGPT ने जो भी कंटेंट दिया, आपने राउंड नेक का जो डिस्क्रिप्शन मांगा, यूनिक डिस्क्रिप्शन मांगा, उसको आप वहाँ से कॉपी करके डुप्ली चेकर में जाके, मान लीजिए डुप्ली चेकर का अपन यहाँ पर बात कर लेते हैं, उसमें जाके आप चेक करते हो, ठीक है, वहाँ पर कि ये यूनिक है नहीं है, कॉपीड है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो वहाँ पर जाके आप जब चेक करते हो over the period of time, जब वो बताएगा कि आपका डेटा, आपका डिस्क्रिप्शन एकदम यूनिक है, हंड्रेड परसेंट यूनिक है। अच्छा, मान लीजिए अगर कई बार यूनिक नहीं भी होता है ना, मान लीजिए, तो आप क्या कर सकते हो, वहीं पर ऑप्शन आता है उसी के अंदर जिससे आप उसको एकदम यूनिक में कन्वर्ट कर सकते हो और उसको अपने ecommerce में यूज़ कर सकते हो। क्योंकि कई बार क्या हो जाता है दोस्तों कि ChatGPT भी तो एक एआई टूल ही तो है, तो वहाँ पे क्या हुआ, वो क्या कुछ ब्रांड्स के नाम लिख देता अपने कंटेंट में या अपने जो भी वो रिजल्ट्स दे रहा होता है, तो उन ब्रांड्स नेम को आप रिमूव कर सकते हो। तो सौ बात की एक बात है दोस्तों, यहाँ पर ChatGPT से लिया गया कंटेंट यानी डिस्क्रिप्शन, टाइटल, बुलेट पॉइंट्स, ये सब अगर आप अमेजोन, फ्लिपकार्ट, मीशो पर यूज़ करते हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अमेजोन, फ्लिपकार्ट, मीशो या और भी जो अदर जियो आजियो, जियो मार्ट, इनके जो जो एल्गोरिदम है वो इस कंटेंट को एक्सेप्ट करता है और आपका प्रोडक्ट या आपकी सर्विसेज rank करेगी। You don't have to worry about that. And I hope दोस्तों आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। प्लीज़ अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कीजिए मेरा channel. Thank you, thank you very much.